Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पैन-डी कैप्सूल के बारे में। तो हम सीखेंगे ये कैप्सूल के BASIC USE के बारे में, साथ ही जानेंगे उसका Dose क्या होता है, Side EFFECTS क्या होती है, Warnings क्या होते हैं एंड कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या रहते हैं ये कैप्सूल को Use करने पर। तो डिटेल में जानेंगे कि ये कैप्सूल का आप सही उपयोग कैसे करें और कौन से बीमारी में पैन-डी कैप्सूल को Use किया जाता है। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखे बीमारियों के बारे में, तो उनके रिलेटेड जो हमने कोर्स बनाया है तो उनके उप-, उपचार के बारे में और कौन सी दवाइयाँ Use होती है, Dose, side effect, warning, contraindication एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऊपर Android user Android app download करें, iPhone यूजर ऐप स्टोर से लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। साथ ही हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आप समझिए पैन-डी कैप्सूल के बारे में, तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसके अंदर दो मेडिकेशन कॉम्बिनेशन में है, जैसे कि एक है Domperidone कि जो 30 मिलीग्राम जितना है और Pantoprazole उसके अंदर रहेगा 40 मिलीग्राम। और उसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो Alkem Laboratories उसके मैन्युफैक्चर है और उसकी जो प्राइस रहती है वो 190 से लेकर 200 रहती है वन स्ट्रिप की, जिसके अंदर 15 कैप्सूल्स आते हैं। कि यहाँ पे आप ये देखो कि ये 15 कैप्सूल का ये जो पूरा स्ट्रिप है उसकी प्राइस जो अराउंड 190 से 200 के बीच में, अ, जो है होती है। तो यहाँ पे अब हम उसके लेबल की स्टडी करें तो ये एक हार्ड जिलेटिन कैप्सूल्स रहते हैं कि जिसके अंदर दो मेडिकेशंस कॉम्बिनेशन में है। कि यहाँ पे आप देखो कि ऊपर की ओर लिखा है कि Domperidone और प्रोलॉन्ग रिलीज कैप्सूल, मतलब कि Domperidone भी है उसके अंदर कि जो 30 मिलीग्राम जितना है और साथ ही Pantoprazole है कि जो 40 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में ये कैप्सूल के अंदर अवेलेबल है। ये प्रोलॉन्ग रिलीज मतलब कि लंबे समय तक ये मेडिकेशन को जो है वो आपके शरीर के अंदर रिलीज करती है। Pantoprazole उसके अंदर 40 एम जी जितना है और, अ, Pan-D जो है वो उसका ब्रांड नेम है कि जो मैन्युफैक्चर है उसके, अ, अल्केम हेल्थ साइंस की जिन्होंने, कि जिनको Alkem Laboratories के नाम से भी काफ़ी फेमस है, तो उन्होंने, अ, ये जो कॉम्बिनेशन का एक अलग से यूनिक ब्रांड नेम दिया है कि जिसको नाम रखा है Pan-D. तो Pantoprazole क्या है वो आप समझते हैं। तो Pantoprazole जो है वो proton pump inhibitor क्लास की मेडिकेशन है कि जब आप उसकी फार्माकोलॉजी स्टडी करते हैं Pantoprazole के बारे में तो ये एक proton pump inhibitor जिसको हम शॉर्ट में कई बार पीपीआई भी कहते हैं कि प्रोटॉन पंप और इनहिबिटर क्लास के मेडिकेशंस की जो स्पेशली आपके शरीर के अंदर जो एसिड की मात्रा जो बढ़ती हो तो उसको कम करने का काम करती है। तो ऐसे मेडिकेशंस की जो डिक्रीज करती है, अ, स्टमक एसिड के प्रोडक्शन को, तो खासकर जब एसिडिटी रिलेटेड प्रॉब्लम होते हैं या फिर ACID REFLUX के जो प्रॉब्लम्स होते हैं तो उसको ट्रीट करता है Pantoprazole की, जैसे आपको पेप्टिक अल्सर हुआ है या फिर ACID REFLUX हो रहा है, एसिडिटी जैसे कॉम्प्लिकेशंस हो रहे हैं, और ये ओरली ली जाती है ये मेडिकेशन और प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशन रहते तो उसका सेल्फ मेडिकेशन जो है वो नहीं करनी चाहिए। सेकंड जो कॉम्बिनेशन में वो है Domperidone. तो Domperidone को anti-sickness medicine कहा जाता है। एंटी इमेटिक्स के अंदर भी वो इंक्लूड होता है कि जो नोजिया वॉमिटिंग को ट्रीट करता है, और फार्माकोलॉजिकली वो D2 receptor antagonist है, मतलब कि डोपामाइन के जो टाइप टू रिसेप्टर होते हैं उनको ब्लॉक करके अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देता है। और ये एंटी इमेटिक भी कहा जाता है, मतलब कि जो नोजिया वॉमिटिंग की जो दवाइयाँ हम कहते हैं, और आपको जो है वो नोजिया वॉमिटिंग प्रिवेंट भी करवाता है, और समझो कि ऐसे फीलिंग्स आपको हो रही है तो उसको ट्रीट भी करता है। तो अब जो कॉम्बिनेशन बनता है उसके हम BASIC USE हम देखें तो ये पेप्टिक अल्सर को ट्रीट करेगा। जी ई आर डी का जो प्रॉब्लम होता है, गैस्ट्रोइसोफेगल रिफ्लक्स डिसीज, मतलब कि आपके शरीर के अंदर जो पेट में जो एसिड बन रहा है वो ACID REFLUX हो रहा है, मतलब कि ऊपर की ओर आ रहा है आपकी इसोफेगस, मतलब कि आपकी जो फूड पाइप होती है वहाँ तक एसिड आता है, कि जिसके कारण आपको सीने में जलन जैसा फील होता है, खट्टी डकारें आती है, अम्लता मतलब कि एसिडिटी जैसा आप महसूस करते हैं। तो ये सभी कंडीशंस को ट्रीट करता है। फिर जो पेट में अल्सर होती है कि जिसको पेप्टिक अल्सर कहा जाता है, उसके इलाज में भी पैन-डी कैप्सूल्स जो है वो प्रिस्क्राइब किए जाते हैं। फिर एक्सेसिव स्टमक एसिड बन रहा है आपके शरीर के अंदर कि बहुत ज़्यादा एसिड बन रहा है, जिसके कारण आप काफ़ी अनकंफर्टेबल फील करते हैं, और वो एसिड के कारण आपको उल्टी जैसा भी हो जाता है, कई बार जी घबराता है, तो उस वक्त ये कॉम्बिनेशन जो है वो काफ़ी असरदार साबित होता है। फिर जो ज़ोलिंजर एलिसन सिंड्रोम होते हैं उसके इलाज में भी ये यूज़ की जाती है। ACID REFLUX के सिम्टम्स, डिओडिनल अल्सर है या फिर एसिडिटी रिलेटेड जो प्रॉब्लम होते हैं, तो और सभी को ट्रीट करता है ये पैन-डी कैप्सूल। फिर हार्ट बर्न, जैसे मैंने अभी आपको कहा कि सीने में जलन हो रही है और स्वेलोविंग करने में मतलब डिफ़िकल्टी हो रही है आपको, और कॉफ जैसा रह, रहता है, साथ ही जो ज़्यादा एसिड के कारण आपकी इसोफेगस जो है वो और डैमेज हो रही है, तो उसके हीलिंग में, उसके इलाज में भी ये मेडिकेशन जो है वो यूज़फुल साबित होती है। अल्सर को प्रिवेंट करवाती है। और जो कई बार क्या होता है कि लंबे समय तक ACID REFLUX होने के कारण आपके फूड पाइप के, मतलब कि जिसको इसोफेगस कहते हैं, उसमें आने से कैंसर होता है, तो ये प्रॉब्लम जब सॉल्व हो जाता है ACID REFLUX का, तो कैंसर भी आपका प्रिवेंट होता है। तो ये सब हो गए उसके BASIC USE. अब उसके Dose की हम बात करें तो एक कैप्सूल जो है वो दिन में एक ही बार ली जाती है कि यहाँ पे जो आप उसके कैप्सूल्स देख रहे हैं तो वंस अ डे ओडी के तौर पे लिया जाता है कि दिन में एक ही बार ये कैप्सूल जो है वो खाई जाती है। उसके इलाज में स्पेशली कि जो हमने अभी सिम्टम्स देखे अलग अलग ACID REFLUX के या फिर जीआरडी के, एसिडिटी के, तो सभी को ट्रीट करने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक कैप्सूल दिन में लेना जो है वो सही रहेगा। और वीडियो के बीच में आपको बता दूं, हमारे सेकंड चैनल है उसको सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। तो अब समझिए इनके MECHANISM. तो ये मेडिकेशन के अंदर जो प्रोटॉन पंप है वो क्या करता है, तो जो प्रोटॉन पंप जो होते हैं कि जो स्पेशली H plus को आपके गैस्ट्रिक ल्यूमेन के अंदर पंप करने का काम करते हैं और वहाँ पे जो क्लोराइड प्रेजेंट होता है वो दोनों के कॉम्बिनेशन से HCl बनता है कि जो हमारा स्टमक एसिड है। तो इस तरह से जो स्टमक के पेरिएटल सेल होते हैं वो ये हाइड्रोक्लोरिक एसिड की जो हमें हम कहते हैं कि उसको गैस्ट्रिक एसिड भी कहते हैं, स्टमक एसिड कहते हैं, तो वो बनाते हैं। तो उस वक्त ये जो पंप है कि जिसको H plus K plus A T P S pump कहा जाता है, तो उसको शॉर्ट में प्रोटॉन पंप भी कहा जाता है। तो ये प्रोटॉन पंप को इनहिबिट कर देता है ये मेडिकेशन। तो समझो कि ये प्रोटॉन पंप काम नहीं करेगा तो जो H plus यहाँ पे जो आ रहे हैं वो आने बंद हो जाएंगे। अब H plus नहीं होगा तो बिना H के सिर्फ क्लोराइड ही रहेगा कि जिससे हाइड्रोक्लोरिक एसिड नहीं बनेगा और स्टमक एसिड का प्रोडक्शन और धीरे धीरे जो है वो कम हो जाता है। और साथ ही जो Domperidone है वो एंटीमेटिक्स के तौर पे काम करते हैं कि जो नोजिया वॉमिटिंग की जो फीलिंग होती है उसको कम कर देती है और डोपामाइन रिसेप्टर्स को ब्लॉक करके। तो इस तरह से आपकी ये मेडिकेशन काम करती है। अब उसके कैप्सूल के Side EFFECTS की हम बात करें पैन-डी के, तो डायरिया हो सकता है या फिर आपको कॉन्स्टिपेशन हो सकता है और पेट में दर्द जैसा फ्लैटुलेंस लेके पेट में गैस बन सकती है कुछ लोगों को, हेडेक जैसे साइड इफेक्ट कुछ लोगों को होती है, नोजिया वॉमिटिंग कुछ लोगों को होता है। बट Domperidone होने के कारण कई बार ये प्रिवेंट होता है, बट कुछ लोगों को अगर मेडिकेशन सूट ना करे तो उनको फिर भी नोजिया वॉमिटिंग होते हैं। उनके Side EFFECTS के तौर पे डिजीनेस जैसा फील करना, फीलिंग और बीइंग सिक, बॉन फ्रैक्चर एक उसकी एक साइड इफेक्ट है कि जो proton pump inhibitor है उनका एक साइड इफेक्ट कॉमन रहता है कि ये आपके बॉन जो है वो वीक कर सकते हैं, किडनी ख़राब कर सकते हैं। तो ये कुछ Side EFFECTS डेवलप हो सकती है। कॉन्ट्राइंडिकेशंस की हम बात करें तो अगर आपको डायरिया हुए है बट डायरिया का रीज़न है क्लोस्ट्रीडियम डिफिसिल बैक्टीरिया, तो उस वक्त आप ये पैन-डी कैप्सूल्स को यूज़ ना करें। अगर आपको बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी है शरीर के अंदर, मैग्नीशियम कम है आपके शरीर में, तो भी ये मेडिकेशन ना खाएं। फिर किडनी रिलेटेड प्रॉब्लम है तो भी ये मेडिकेशन को आपको नहीं खानी है। फिर एस सी एल ई का जो प्रॉब्लम कहा जाता है S C L E मतलब कि सब एक्यूट क्यूटेनियस ल्यूपस इरिथ्रेमेटस की जो कंडीशन की जो, या फिर सिस्टेमिक ल्यूपस इरिथ्रोमेटस की जो एक ऑटो इम्यून डिसीज़ है, ऐसी कंडीशन में ये मेडिकेशन ना खाए। या फिर आप ऑस्टियोपोरोसिस के पेशेंट है, आपके ऑलरेडी जो बोन्स जो है वो वीक है या फिर आपकी हड्डियाँ कमज़ोर है या फिर वो टूटी हुई है, तो भी ये मेडिकेशंस को यूज़ ना करें। तो प्रेगनेंसी के दौरान हम बात करें तो पैन-डी कैप्सूल जो है वो प्रेगनेंसी के दौरान यूज़ नहीं करनी चाहिए, बिकॉज प्रॉपर उसके सेफ्टी के कोई एविडेंस जो है वो नहीं है, इसलिए प्रेगनेंसी में उसको यूज़ नहीं किया जाता। बट प्रेगनेंसी के अंदर समझो कि एसिडिटी के या फिर नोजिया वॉमिटिंग के सिम्टम्स हो रहे हैं तो आप ओमीप्राजोल जो है वो यूज़ कर सकते हैं, या फिर सिंपल जो एंटासिड सिरप्स आती है वो आप जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में दवाइयों के बारे में मेडिसिन कोर्स में एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में सीखे दवाइयों के BASIC USE, उनके dose, side effect, warning, contraindication एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें सिर्फ और सिर्फ व्हाट्सएप करें nine zero one six three one two zero two zero number पे, या फिर लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है हमारे मोबाइल एप्लीकेशंस की। फिर भी कुछ भी क्वेरी हो तो ये वाला हमारा नंबर है, आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें। Good luck and all the best.